दिल्ली बॉडर पर आंदोलन कर रहे किसानों को आज 43 दिन पूरे हो चुके हैं किसानों के लिए बनाये गए क्रिशी कानून से देश के किसान संतुष्ट नहीं है वे इस कानून को विवादित क्रिशी कानून करार दे चुके हैं क्रिशी कानून को लेकर किसान अलग-अलग अंदाजों और अलग-अलग तरीकों से आंदोलन कर रहे हैं। क्रिशी कानून के खिलाफ आज किसान दिल्ली के चारो तरब ट्रेक्टर मार्च निकाल रहे हैं। बताने आज होने वाले आंदोलन में ट्रेक्टरों को भी शामिल किया जाएगा, जानकारी के मुताबिक आज 60,000 ट्रेक्टर में किसान कीशी कानून के खिलाब ट्रेक्टर मार्च निकालेंगे, उनका दावा है कि इस मार्च में 60,000 ट्रेक्टर सामिल है, इस मार्च सिंदू पाउडर से टिकरी टिकरी से साजाहाँ पूर गाजीपूर से पलवल और पलवल से गाजीपूर तक निकाला जा रहे हैं वहीं किसानों और सरकार के बीच हर दौर के बात्चित असफल रही है इस बार भी किसानों और सरकार के बीच चार जनवरी की मीटिंग बे नतीजा रही और अगली तारीक 8 जन्वरी तैफ हुई है अगली मीटिंग में क्रिशी कानून को वापस लेने और MSP पर अलग कानून बनाने की मांग पर बात होगी यह 90 दौर की बैठक होगी इससे पहले सिर्फ साथवे दौर की मीटिंग किसानों की दो मांगों पर शहमती बन पाई थी बाती सा भी बैठके बे नतीजा रही है